Hello everyone, welcome back to Beauty Petals के लिए रिव्यू लेकर आई हूँ Lotus herbals के gel cream के बारे में। पच्चीस दिन हो गए होंगे या फिर महीना हो गया होगा पूरा, तब से मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। और ये जेल बेस्ड क्रीम है तो बहुत कम अमाउंट में आपको यूज़ करनी रहती है और पूरे फेस पर आपके लग जाती है और अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती है, क्योंकि जेल है तो जेल बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है। मतलब gel cream होने के बाद भी इतना ग्लो प्रोवाइड करती है आपके फेस पर, वाह, मुझे बहुत पसंद आई। हम इसके बात कर लेते हैं इसके क्लेम्स की, इसकी डिटेल्स की, उसके बाद ही आगे रिव्यू में हम बढ़ते हैं। ये है Lotus herbals की white glowing skin whitening and brightening gel cream. Guys, whitening को फेयरनेस से ना जोड़ें, ये आपको गोरे करने में कोई भी हेल्प नहीं करेगा। वाइटनिंग और ब्राइटनिंग का मतलब ये है कि आपके ये स्किन को ग्लो प्रोवाइड करेगा, जो डलनेस आपके फेस के ऊपर है उसको रिमूव करने में ही आपकी हेल्प करेगा। ठीक है, ये जेल बेस्ड क्रीम है तो ये जेल बेस्ड क्रीम के अकॉर्डिंग मेरे हिसाब से ये normal combination and oily skin वालों के लिए बेस्ट है। ये ड्राई स्किन वालों के लिए वर्क नहीं करेगी, बट विंटर्स में मैं अभी इसी को इस्तेमाल कर रही हूँ, मुझे बिल्कुल भी ड्राइनेस की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है मेरे फेस के ऊपर। तो फिर भी मैं ये ड्राई वालों को रिकमेंड नहीं करूँगी, और ड्राई वाले अगर इसको यूज़ करना चाहते हैं तो वो इसको समर्स में ट्राई कर सकते हैं। अभी उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हुई तो उनको तो बिल्कुल मॉइस्चराइज़र और नरिशिंग क्रीम की ज़रूरत है। इस क्रीम को मंगाने के दो पॉइंट थे। फर्स्ट कि ये जेल बेस्ड क्रीम है, gel based cream oily skin वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहती है, इसलिए मैंने इसको मंगाना प्रेफर किया, क्योंकि oil free moisturiser oily skin के लिए ज़्यादा बेस्ट माने जाते हैं। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, ये SPF भी कंटेन करती है, वो भी ट्वेंटी फाइव। तो फिर मैंने सोचा कि एक जेल बेस्ड क्रीम के साथ आपको एक सन प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा, तो डेफिनेटली एक बार इसको ट्राई करना चाहिए। और ये इन्फ्यूज्ड है ग्रेप्स के साथ, तो ये जो क्रीम है वो ग्रेप्स की है। मुझे बिल्कुल ऐसी स्मेल आती है रॉ ग्रेप्स की जैसी, कच्चे कच्चे अंगूर होते हैं ना, बिल्कुल उसकी जैसी इसमें से स्मेल आती है। और इन्होंने यहाँ पर मेंशन करा है skin innovation visible result in seven days. इन्होंने ये चीज़ मेंशन करी है कि सेवन डेज में आपको इसके रिजल्ट दिखने लगते हैं। और गाइस ट्रस्ट मी, मतलब फर्स्ट टाइम जब आप इसको यूज़ करते हो और आपकी स्किन ऑयली टाइप है या नॉर्मल या कॉम्बिनेशन कोई भी स्किन टाइप है, तो आपके इसके रिजल्ट फर्स्ट बार में ही दिखेंगे। मुझे फर्स्ट बार में ही दिखा था कि यस, इसको लगाने के बाद मेरे स्किन पे एक ग्लो और ब्राइटनेस दिख रही है। क्योंकि इसका हुआ क्या, जब आप इसको लगाओगे ये आपके स्किन में पेनिट्रेट करेगी, अंदर तक जाएगी, फिर थोड़ी देर बाद लाइक आधे घंटे पंद्रह मिनट बाद जब वो बिल्कुल सेटल हो जाएगी ना आपके फेस के ऊपर, उसके बाद ये अंदर से इतना ज़्यादा ग्लो प्रोवाइड करती है आपके फेस के ऊपर, अलग ही दिख दिखने लगता है। दस पंद्रह मिनट के बाद लगाओगे, हाथों पे लेते ही वो जेल की तरह हो जाती है। पहली चीज़ तो निकलती बिल्कुल क्रीम की तरह है, पर आप उसको हल्का सा रब करते हो तो प्रॉपर जेल हो जाता है। फिर उस जेल को जब आप अपने फेस पर लगाते हो तो बिल्कुल भी वाइट वाइट नहीं होता है। वो जेल आपके फेस पर पहले तो अब्जॉर्ब हो जाता है और फिर अब्जॉर्ब होने के बाद 10 या 15 मिनट बाद या फिर आधे घंटे बाद आपके स्किन के अकॉर्डिंग वो अपना रिज़ल्ट फिर दिखाता है। तो मुझे ये चीज़ इसकी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई और अभी तो मैं इसी को ट्राई कर रही हूँ और अभी इतनी ज़्यादा विंटर्स नहीं आई है। मेरा स्किन टाइप ऑयली है तो इतनी ज़्यादा मेरी स्किन ड्राई भी नहीं होती है। तो इनका कहने का मतलब ये है कि आपको इसके बेस्ट रिज़ल्ट चाहिए तो मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम पर इसको इस्तेमाल करना है, सुबह और शाम के अकॉर्डिंग। ये ऑल स्किन टाइप के लिए स्किन लाइटनिंग में वर्क करता है। जितनी भी आपकी स्किन टोन है, पिगमेंटेशन हो रखी है या अनइवन स्किन टोन हो रखा है तो उसको ठीक करने में ये आपकी हेल्प करता है। ऑफ कोर्स करता है, मुझे इसके रिजल्ट दिखे हैं, पर मुझे पंद्रह दिन, पंद्रह से बीस दिन लग गए इसके रिजल्ट देखने में। है कि ये आपके डार्क स्पॉट्स को कम करता है आपके फेस के ऊपर, और डार्क स्पॉट्स के कम होने की वजह से आपकी स्किन जो है वो वाइटनिंग इफेक्ट देती है, आपकी स्किन पे ब्राइटनेस दिखने लगती है। अब आता है brightening, enhance skin radiance naturally. आपकी जो स्किन होती है उसको, उसकी ब्राइटनेस को इंक्रीज़ करने में ये हेल्प करता है। गाइज मैं ऐसा नहीं बोलूँगी कि आप इसको यूज़ कर कर आप फेयर हो जाओगे, गोरे हो जाओगे या कुछ भी नहीं, बट जितनी भी डलनेस है आपके फेस पर या अनइवन स्किन टोन है या हाइपर पिगमेंटेशन वगैरह हो रखी है तो वो जितनी भी पिगमेंटेशन है वो सारी रिमूव हो जाएगी। इसके रिज़ल्ट इसने उन्होंने सेवन डेज़ दिया हुआ है, बट इसके रिज़ल्ट सेवन डेज़ में तो नहीं दिखेंगे डेफिनेटली, आराम से आपको पंद्रह दिन लग जाएंगे। बट वहीं अगर आपकी स्किन मेरी तरह है कि उसमें छोटे मोटे कोई कोई इशू है, इतने ज़्यादा इशू नहीं है, तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो वो रिज़ल्ट आपको जल्दी दिख जाएंगे दस दिन से या बारह दिन के अंदर अंदर। बट आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा कंडीशन स्किन की ख़राब है, फिर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो डेफिनेटली इसके रिज़ल्ट देखने में आपको मंथ या एक मंथ से ज़्यादा भी लग सकता है। Enzyme mulberry extract and grape extract, इन ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं skin brightening, brightening and lightening के लिए और स्पॉट रिडक्शन के लिए ग्रेप्स एक्सट्रैक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो गाइज़ या इसके जो इंग्रेडिएंट इन्होंने जितने मेंशन करे हैं उतने तो अच्छे ही हैं। इजीली स्प्रेड हो जाती है आपके स्किन में, मैंने जैसे आपको बताया जेल बेस्ड क्रीम है तो बहुत जल्दी स्प्रेड हो जाती है और एब्जॉर्ब भी हो जाती है। पैक मंगाया है वो है एटीन, एटीन ग्राम का, उनके लिए मुझे इसके पे करने पड़े हैं, एमआरपी है इसकी नाइन्टी नाइन रुपीज़। ये थोड़ी सी इसके क्वांटिटी के अकॉर्डिंग महंगी है, बट मैंने इसको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में नहीं लिया, मैंने इसको फिफ्टी वन रुपीज़ में लिया था ऑफ़र के अंदर। तो आपको ऑफ़र में ये कम ज़्यादा का मिल जाएगा और इसको आपकी, आपको इसकी सेल्फ लाइफ थ्री इयर्स तक मिल जाती है। आप इसको थ्री इयर्स तक यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी स्किन पर छोटी मोटे इशू हैं तो आपको इसके रिज़ल्ट आराम से दस से पंद्रह दिन के अंदर दिख जाएंगे। और अगर आपकी स्किन पर बहुत ही ज़्यादा डलनेस है, पिगमेंटेशन है, अनइवन स्किन टोन है, सनबर्न हो चुका है, सनटैन हो चुकी है, तो डेफिनेटली इसको कम से कम मंथ लग जाएगा पूरा अपना इफ़ेक्ट दिखाने के लिए। सेवन डेज़ में कोई इसका मैजिकल इतना ऐसा इफ़ेक्ट नहीं है, बट या डेफिनेटली बहुत अच्छी क्रीम है और ये एक गुड बाय है। फाइव में से फाइव रेटिंग देती हूँ क्योंकि मेरे स्किन के अकॉर्डिंग मेरे लिए इसने जो वर्क करा है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। और अगर आप चाहें तो इसको डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। मैं इसको oily and combination and normal skin के लिए ज़्यादा प्रेफर करूँगी कि वो इसको यूज़ करें तो उसको इसके ज़्यादा अच्छे रिज़ल्ट दिखेंगे। और अगर आपकी कोई ऐसी ही gel based cream favourite cream है तो उसके बारे में कमेंट बॉक्स में उसका नाम ज़रूर मेंशन करें। अगर आपको किसी का भी रिव्यू चाहिए तो आप उसका नाम कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। और अगर आपको कोई प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा पसंद है और आप चाहते हैं कि मैं उसको एक बार ज़रूर ट्राई करूँ, क्योंकि मैं इतने सारे प्रोडक्ट्स की तारीफ़ करती हूँ, किसी की बुराई करती हूँ, तो आपके अकॉर्डिंग आपका कोई फेवरेट हो और आप चाहते हो कि मैं उसको अपने स्किन के ऊपर यूज़ करके रिव्यू करूँ तो उसका नाम भी आप ज़रूर मेंशन करें। सो, ये वीडियो अभी यहीं तक थी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Till then bye bye.
Hit the subscribe button and the bell icon for a daily update and notification.